अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं रायगढ़ ज़िला में रहता हूँ। यहाँ पे देखा जाए तो हनफी और शाफ़ी के के लोग हैं और ये तावीज़ और गंडा क्या क्या नहीं बना के देते रहते हैं। तो क्या उनके पीछे नमाज़ पढ़ना दुरुस्त है कि नहीं? इसके पीछे मैं बहुत कन्फ्यूजन हो रहा हूँ, इसका जवाब दीजिए मुझे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
एक भाई साहब हैं, इनका पूछना ये है कि कुछ अहनाफ का तज़किरा कर रहे हैं जो दुआ तावीज़ वगैरह का काम करते हैं, तावीज़ बना के देते हैं, और शायद इनको ऐसा लग रहा है कि ये शिरक है। तावीज़ भी कई तरह के होते हैं, कुछ शिरकिया होते हैं, कुछ गैर शिरकिया होते हैं। बहरहाल हर तरह की तावीज़ हराम है, लेकिन भाई साहब को ऐसा लगता है कि वो शिरकिया तावीज़ वगैरह का काम करते हैं, वल्लाहु आलम। तो इनका पूछना ये है कि उनके पीछे नमाज़ होगी कि नहीं। देखिए भाई, ये सवाल भी बार बार आता है, यहाँ पे इस तरह का सवाल करना ही मुनासिब नहीं है कि उनके पीछे नमाज़ होगी कि नहीं होगी। सही सवाल ये है कि उनके पीछे नमाज़ पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है। ये असल सवाल है कि ऐसे लोगों के पीछे हमको नमाज़ पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए, ये सवाल बनता है। ये सवाल कि नमाज़ होगी कि नहीं होगी, मतलब अगर नमाज़ हो जाती है और कैसा भी इमाम हो तो आप उसके पीछे नमाज़ पढ़ेंगे नहीं। मिसाल के तौर पर कोई शराबी, आपको अपनी बेटी की शादी करनी है, बेटी का रिश्ता देना है, और एक आदमी है जो शराब पीता है, उसका रिश्ता आया, तो आप किसी मौलवी से पूछेंगे कि शराबी से शादी करने से शादी होगी कि नहीं होगी? शादी हो जाएगी। एक आदमी शराबी है, एक आदमी जिनाकार है, छटा हुआ गुंडा बदमाश है, अगर कोई ये मसला उठाए, ये सवाल उठाए कि उस लड़के से हमारी बेटी की शादी हो सकती है कि नहीं हो सकती, पूरी दुनिया कहेगी शादी हो सकती है, भाई वो काफिर थोड़ी है, मुशरिक थोड़ी है, वो शराबी है, कबाबी है, जुआरी है, जो भी है, लेकिन शादी तो हो सकती है क्योंकि वो मुसलमान है। लेकिन क्या कोई ये सुन के कि हाँ शादी हो सकती है शादी कर देगा? भाई गरचे शादी हो सकती है, लेकिन कितना माइनस पॉइंट है उसके अंदर, कितना लॉस है, कितना नुकसान है, कितना ज़्यादा उसके यहाँ अल्लाह उसके रसूल की मुखालफत पाई जाती है, इसलिए हम क्यों उसको रिश्ता देंगे? तो इसे नमाज का मसला है। आप ये सवाल क्यों करते हैं कि नमाज होगी कि नहीं होगी? ये सवाल क्यों नहीं करते हैं कि ऐसे आदमी के पीछे नमाज पढ़ना मुनासिब है कि नहीं है? तो हम ये जवाब देंगे ऐसे आदमी के पीछे नमाज नहीं पढ़ना चाहिए। नमाज होगी नहीं होगी वो सवाल ही नहीं करना चाहिए। जैसे किसी शराबी का रिश्ता आए, किसी जुआरी का रिश्ता आए, तो ये सवाल ही नहीं करना चाहिए उसके साथ शादी होगी कि नहीं होगी, उसके साथ शादी करना बेहतर है कि नहीं है, ये सवाल करना चाहिए। ये पूछना चाहिए कि क्या ऐसे आदमी को रिश्ता देना चाहिए? ये सवाल क्यों करते हैं कि रिश्ता देना जायज़ है कि ना जायज़ है? यानी अगर रिश्ता देना जायज़ है तो अपनी बेटी का हाथ किसी को भी थमा देंगे। तो ऐसे नमाज अगर हो जाती है तो क्या कहीं भी जाके नमाज पढ़ लेंगे? कोई भी जगह हो, कोई भी इमाम हो, कहीं भी जाके नमाज पढ़ लेंगे। तो सही बात यह है कि ये सवाल ही नहीं उठाना चाहिए, क्योंकि ये मसला तकफीर तक ले जाता है कि वो आदमी काफिर है, मुसलमान है कि, तो उस बहस में क्यों पड़ते हैं? एक आम आदमी क्यों उस बहस में जाता है? एक आम आदमी को सिर्फ ये देखना चाहिए कि हमारे लिए बेहतर इमाम कौन सा है, हमें कौन सी मस्जिद चूज़ करनी चाहिए, कौन सी मस्जिद में नमाज पढ़ना चाहिए। तो इस तरह का जो शिरकिया अमाल करते हैं, इस तरह के जो खुराफात में मुब्तला हैं, तो उनसे शिरक का इम्कान है, कुफ्र का, पता नहीं वो काफिर है कि नहीं, अल्लाह बेहतर जाने। लेकिन ऐसे लोगों के पीछे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। जो मुवहिद इमाम है, अहले तौहीद वाला है, उसके पीछे नमाज पढ़ना चाहिए। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।